बिहार के दर्जनों जिले बाढ़ से तबाह हो चुके हैं। करीब 40 लाख की ऐसी आबादी है जो बाढ़ से डायरेक्टली बुरी तरीके से प्रभावित हुई है। अब देखिए, CM Nitish जो है यानी nitish kumar काफी चिंतित है, लगातार एरियल सर्वे करवा रहे हैं, अधिकारियों को कई तरह के फरमान जारी कर रहे हैं और सख्त शब्दों में कह रहे हैं कि जो धनराशि है बिहार की वो उस पर पहला हक उन बाढ़ पीड़ितों का है। और अब कल जो है nitish kumar ने एक और बेहद बड़ा कदम उठाया है, जिसमें बाढ़ पीड़ितों के अकाउंट में सीधे सात सात हजार रुपए ट्रांसफर होने जा रहे हैं। तो अपना अकाउंट आप चेक कर लीजिएगा। अगर आप बाढ़ प्रभावित हैं, बाढ़ से पीड़ित हैं, बाढ़ ने आपको तबाह किया है, तो nitish kumar की तरफ से आपके अकाउंट में 7000 रुपए पहुंचने वाले हैं। जी हां, बिहार के CM nitish kumar ने शुक्रवार शाम बाढ़ प्रभावित परिवारों को बड़ी राहत दी है। nitish kumar ने 13 जिलों में चार लाख उनचालीस हजार, नोटिस कीजिएगा ये नंबर, चार लाख उनचालीस हजार परिवारों को सात सात हजार रुपए देने जा रहे हैं। जी हाँ, आ, यह पैसा सीधे उनके बैंक खातों में डीबीटी के, के जरिए भेजा जाएगा। यह कार्यक्रम सीएम आवास स्थित संकल्प में आयोजित किया गया था। कुल मिलाकर 307 करोड़ रुपए की राशि जो है वो CM nitish kumar ने उन बाढ़ प्रभावित या बाढ़ पीड़ित कहिए लोगों के लिए ट्रांसफर कर दिया है। आगे आपको बताएं कि इस मौके पर मुख्यमंत्री nitish kumar ने कहा कि प्रथम चरण की बाढ़ से प्रभावित परिवारों के खातों में सात सात हजार रुपए का अनुग्रहित राशि हस्तांतरित किया जा रहा है। उन्होंने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा है कि दूसरे चरण में जिन लोगों के घर बाढ़ से प्रभावित हुए उन्हें दुर्गा पूजा से पहले यानी 9 अक्टूबर तक आर्थिक मदद दे दी जाए। तो अधिकारियों को सख्त, बहुत ही कड़े लफ्जों में nitish kumar ने ये बातें कहा है कि 9 अक्टूबर से पहले जो राशि है वो पहुंच जानी चाहिए। आगे आपको बताएं कि सीएम ने बाढ़ के दौरान राहत और बचाव कार्यों की समीक्षा की है। उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में लोगों को हर संभव मदद की जाए। nitish kumar ने कहा कि जब से वो सरकार में आए आपदा पीड़ितों की मदद के लिए हमेशा तत्पर रहे हैं। और इसके बाद आपको बताएं कि nitish kumar ने अधिकारियों को यह भी हिदायत दी है, यह भी कहा है कि वैसे किसान जिनका फसल बर्बाद हुआ है, देखिए बाढ़ जो है वो बिहार के करीब 15-17 जिलों को पूरी तरीके से प्रभावित करता है, चाहे वो सीमांचल हो, मिथिलांचल का इलाका हो, तो वहां पर जिन किसानों का फसल नुकसान हुआ है वैसे किसानों को जल्द से जल्द जो पैसा है वो दे दिया जाए। उन्होंने कहा कि बाढ़ में जो बांध टूटे हैं उन्हें जल्दी से जल्दी ठीक किया जाए। साथ ही पथ निर्माण एवं ग्रामीण कार्य विकास बाढ़ से क्षतिग्रस्त सड़कों की मरम्मत जल्द से जल्द करे। उन्होंने यह भी कहा कि बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में बाढ़ के बाद होने वाली बीमारियों के लिए डॉक्टर और दवाइयों का जो इंतजाम है उसमें भी कोई कमी नहीं होनी चाहिए। देखिए अक्टूबर के बाद, खासकर अक्टूबर में 15 तारीख के बाद जब बाढ़ का लेवल कम होने लगता है, पानी निकलने लगता है, उसके बाद डेंगू, मलेरिया, कई तरह की बीमारियां जो है उसके चपेट में लोग आने लगते हैं। तो उसके लिए जो मेडिकल फैसिलिटीज है उसको भी लेकर जो अधिकारी है वो पूरी तरीके से अलर्ट रहे, डॉक्टर्स अपने कैंप्स लगाएंगे और वैसे ग्रामीण जो सीधे तरीके से बाढ़ से प्रभावित हुए हैं उनके इलाज, उनके उपचार के लिए कोई कमी नहीं होनी चाहिए। ये बातें बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने कही है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। The Bihar Top वीडियो आप देख रहे थे, बहुत बहुत शुक्रिया।